एक्सरसाइज 2.2 उसका फर्स्ट कोशन है find the value of polynomial, इस polynomial की value find करनी है, x की value हमारे पास कुछ given है, ठीके, तो 2.2 का फर्स्ट पार देखो, यह हमारे पास, इसको हम लिख लेंगे, जो polynomial जो भी given होगा, उसके पास हम उसका name ले लेंगे, यहाँ पर हम ले लेंगे, यहाँ पर हम हमारे पास 0, हम क्या करेंगे, x की जगे हमने ले लिया 0, जहाँ भी x है, उसके जगे आप क्या value put कर लो, 0 put कर लो, तो 5, इंटो में 0, माइनस में 4, इंटो में 0, इसका स्क्यार, प्लस में 3, 5 को 0 से करेंगे, तो 0, माइनस में 4, इंटो में 0 का स्क्यार करोगे, 0, प्लस में 3 हाँ 0-4 को 0 से करेंगे 0 प्लस में 3 तो यह आपके पास आ गया answer 3 यह हमारे पास क्या आ गई value आ गई next है हमारे पास PX को हम यह ले लेंगे जो हमारे पास given है 5X-4 X का square प्लस में 3 लेकिन अब value चेंज कर देंगे value next ले लेंगे X is equal to minus 1 अब हमने ले लिया X is equal to minus 1 यह given हमारे पास second value तो P यहाँ पर हमने ले लिया minus 1 5 into minus 1 minus 4 minus 1 का square प्लस में 3 5 को minus 1 से multiply करेंगे तो minus 5 minus 4 minus 1 का square करोगे तो 1 आ जाएगा प्लस का प्लस में 3 minus 5 4 को 1 से multiply करेंगे minus 4 plus में 3 minus minus plus minus 9 plus में 3 answer निकालेंगे तो 6 इस तरीके से हमारा first part होगे second question भी same है second question है हमारे पास first part PY is equal to Y square minus Y plus में 1 आब इसमें question है हमारे पास देखो Y square minus Y plus में 1 Y की value हमारे को एक बार 0 लेनी है second time 1 third time 2 और 3 बार हम इसको करेंगे 3 times पहले हम क्या करेंगे Y की value 0 यहाँ पर हमने लिए 0 0 का square minus में 0 plus में 1 0 का square करेंगे तो 0 minus 0 plus में 1 तो यह 1 answer अब second time हम क्या ले लेंगे 1 ले लेंगे तो 1 ले लेंगे तो क्या हो जाएगा Y square की place पर 1 रख दिया 1 का square minus Y की पर 1 रखा plus में 1 1 का square करेंगे तो 1 आएगा minus 1 plus में 1 1 में से 1 minus square 0 plus 1 यहाँ नि 1 यह answer आगे next time हम क्या करेंगे इसमें 2 रख देंगे 2 रखेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ y² की प्लेस पे 2, 2²-2, y की प्लेस पे 1, 2 का स्केर करेंगे 4-2, प्लस में 1, 4 में से 2 माइनस करोगे 2, प्लस में 1, इतमें 3, तो यह हमारे पास value आगे, तो second question के सारे parts जो है, इसी तरीके से आपके हो जाएंगे, आपको क्या करना है, पहले polynomial लिखना है, और polynomial के अंदर, पहले 0 value पुट करनी है, फिर 1 पुट करनी है, फिर 2 पुट करनी है, और solve कर दोगे, answer जो भी आएगा वो लिख दोगे.